Good morning everyone, a very pleasant good morning. चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं vocabulary की। ऑल राइट, सो आज का हमारा पहला वर्ड है रिबेल। रिबेल का मतलब है कोई ऐसा व्यक्ति जिसको कुछ बोल दिया जाए वो तो उसका उल्टा ही करेगा, चाहे कुछ भी हो जाए। बागी मूवी निकली थी ना, किसकी थी? टाइगर श्रॉफ की। तो वही क्या होता है कि अगेंस्ट जो बोला जाए उसको उल्टा ही करना है एट एनी कॉस्ट। ऐसे कंडीशन में ऐसे बच्चों को, ऐसे लोगों को जो है रिबेल्स बोलते हैं। बच्चे नहीं होते ऐसे, ऐसे लोगों को, ऐसे लोग, लोग जो ऐसे काम करते हैं उसको जो है रिबेल बोलते हैं। ऑल राइट, पहला सिनोनिम इंसर्जेंट, विद्रोही। पहला सिनोनिम है हमारा इंसर्जेंट यानी कि विद्रोही। दूसरा है हमारा रिवोल्ट, ऐसा कुछ जो अगेंस्ट कर रहे हो, जो पावर में बैठे लोग जो बोल रहे हैं उसके अगेंस्ट जब कुछ करते हैं तो उसको बोलते हैं revolt. All right, mutiny, mutiny Hindi में बोलते हैं गदर, है ना, म्यूटिनी हिंदी में बोलते हैं गदर। अगला है हमारा डिसिडेंट। डिसिडेंट का मतलब है कोई ऐसा जिसको अगर बोल दिया जाए बेटा सीधे जाके दाएँ मुड़ जाना, वो तो दाएँ नहीं मुड़ेगा, दुनिया में कहीं और मुड़ जाए, दाएँ तो वो गलती से भी ना मुड़े, वो ऐसे कंडीशन को बोलते हैं डिसिडेंट। और अगला है हमारा रेनिगेड। रेनिगेड का मतलब है बदतमीज बच्चा जो बिल्कुल भी कुछ सुनने को तैयार नहीं है। ऐसे बच्चों को जो है, बच्चे नहीं, ऐसे लोगों को, बच्चे ऐसे नहीं होते हैं, आदत है मेरी बच्चे बोलने की, ऐसे लोग या ऐसे जो होते हैं ना जो बिल्कुल भी बदतमीज होते हैं, कुछ सुनते नहीं हैं, उनको जो है रेनिगेड बोलते हैं। बच्चे जो शैतानी करते हैं वो शैतान होते हैं, वो ऐसे नॉट की बदतमीज होते हैं, उन, उनकी शैतानियों को बदतमीजी नहीं बोला जा सकता। ऑलराइट, ये बड़े लोग करते हैं। ऑलराइट, हमारा एंटोनिम है पहला ओबीडियंट। ओबीडियंट का मतलब है आज्ञाकारी होना, जो बोला जैसा बोला वैसा ही कर रहे हैं। और अगला है पैरागॉन। पैरागॉन का मतलब है आदर्श, ऐसा आइडियल, आइडियल चीजें, है ना, जो एग्जाम्पल के तौर पे यूज किया जाए। आइडियल चीज क्या होती है? आइडियल चीज, आइडियल वो होती है जो परफेक्ट होती है, है ना, तो जो एग्जाम्पल के तौर पे यूज किया जाए उसको बोलते हैं आइडियल। और उसी के लिए एक दूसरा नाम है पैरागॉन। पैरागॉन के चप्पल भी आते हैं, एक ब्रांड है। <laughs> अगला सब्सटेंशियल। ऑलराइट, सब्सटेंशियल का मतलब क्या है? सब्सटेंशियल का मतलब है कुछ ऐसा जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो और कंसिडर करने लायक हो। ऑलराइट, ऐसी चीज़ें जिन जो इम्पोर्टेंट होती है और कंसिडर करने लायक होती है। पहला कंसिडरेबल, जिसके बारे में सोचा जाना चाहिए, जिसके बारे में बात होनी चाहिए। अगला इम्पोर्टेंट, जिस बारे में सोच सकते हैं, जिस बारे में बात होनी चाहिए, वो क्या होती है? इम्पोर्टेंट होती है।
अगला साइजेबल। साइजेबल का मतलब है ऐसा नहीं कि दिखने में बहुत बड़ा साइज होना जरूरी है, नहीं, लेकिन चीजें, वो चीज इतनी इंपॉर्टेंट होनी चाहिए कि इतना बड़ा साइज, मतलब साइज इन द सेंस कि इंपॉर्टेंस के तौर पे साइज है। हो सकता है बहुत छोटी सी चीज हो, सकता है कोई आइडिया हो जो दिखाई भी ना दे, लेकिन चीज बहुत, अ, वो है, बड़ी है और you know important है। अगला है ग्रेट। ग्रेट का मतलब महान। एंटोनिम्स देखते हैं। एंटोनिम पहला पॉल्ट्री। पॉल्ट्री का मतलब होता है तुच्छ, छोटी सी चीज। अगला है नेग्लिजिबल। नेग्लिजिबल का मतलब ध्यान बिल्कुल भी ना देने लायक कोई चीज। तीसरा है ट्रिवियल। कई बार सुना है ट्रिवियल क्या होता है, मामूली सी चीजें। ऑलराइट, अगला है हमारा अटरली। अटरली हम यूज करते हैं जहां हमें यूज करना है बिल्कुल, मतलब अटरली का मतलब ही होता है जहां हम बिल्कुल बोलते हैं उसकी जगह जो है हम अटरली बोलते हैं इंग्लिश में। पहला है कंप्लीटली, बिल्कुल। कंप्लीटली हम कब यूज करते हैं, जब पूरी तरीके से हो कोई चीज और हमको जो है बिल्कुल यूज करना हो, उसके लिए हम जो है बिल्कुल शब्द के लिए जो है हम अटरली यूज करते हैं। यहाँ पे कंप्लीटली का मतलब ये नहीं है कि पूरा पूरा, कंप्लीटली हम यूज करते हैं बिल्कुल की जगह। अगला है एब्सोल्युटली, बिल्कुल, एब्सोल्युटली हम यूज करते हैं बिल्कुल के लिए। अगला है थॉरोली। थॉरोली हम यूज करते हैं अगेन बिल्कुल की जगह। It is, um, कोई भी तरीके से आप थॉरोली यूज कर सकते हो बिल्कुल की जगह। ऑलराइट, अभी दिमाग में ऐसे आ नहीं रहा है। और अगला है हमारा परफेक्टली। परफेक्टली भी जो है हम अटरली या बिल्कुल की जगह यूज करते हैं। ऑलराइट, एंटोनिम्स क्या है? पार्शियली। पार्शियल की, पार्शियली के मतलब आधा अधूरा कुछ होना, ठीक है। और इनकम्प्लीटली, इनकम्प्लीटली का भी मतलब है आधा अधूरा। ऑलराइट, अगला है कंजेनियल। कंजेनियल का मतलब है कोई ऐसा व्यक्ति जो बहुत ही हंसमुख हो, फ्रेंडली हो, उसको जो है हम कंजेनियल बोलते हैं। पहला सिनोनिम है हमारा फ्रेंडली, दोस्ताना। अगला सिनोनिम है हमारा एग्रीएबल। एग्रीएबल का मतलब, कंजेनियल का मतलब ही ऐसा होता है कि आप जो ऐसा इंसान जिससे आप बात कर सकते हो, जिसकी बातों से आप सहमत हो सकते हो, वो आपसे बड़े पोलाइटली बात करता हो, है ना, आपसे बड़े पोलाइटली बात करता हो, आप जिनसे बड़े पोलाइटली बात कर सकते हो, और ऐसा व्यक्ति जिसके साथ बड़ी आसानी से आप जो है बातचीत अपनी चला सकते हो, उन कंडीशंस को बोलते हैं कंजेनियल, फ्रेंडली, है ना। एग्रीएबल, एग्रीएबल का मतलब जिसके साथ आप सहमत हो सकते हो, जिसके सोच में। और अगला है हमारा एमिएबल। एमिएबल का मतलब है कि कोई बहुत ही फ्रेंडली, अच्छा सा नेचर वाला। ऑलराइट, एंटोनिम्स ऑब्नॉक्शियस। ऑब्नॉक्शियस का मतलब क्या है कि बिल्कुल भी जो है प्यार से नहीं बात करता, अच्छे से बात नहीं करता, तमीज से बात नहीं करता, बहुत ज्यादा क्या है, बहुत ज्यादा क्या है, रूड है, बहुत ज्यादा रूड है। रूड को भी जो है हम ऐसे बोलते हैं ऑब्नॉक्शियस। हॉस्टाइल क्या होता है? हॉस्टाइल होता है कोई ऐसा व्यक्ति जो बहुत ज्यादा जो है आपका वायलेंट है, ठीक है, जो बहुत ज्यादा हिंसा मतलब वायलेंट होता है, जो हिंसा करने को तैयार होता है, उसको जो है हॉस्टाइल बोलते हैं। ऑलराइट, अगला क्या है? स्ट्राइडेंट। स्ट्राइडेंट एक तरह की आवाज के लिए हम यूजुअली यूज करते हैं। ऑलराइट, <coughs> जो बहुत ऊंची हो, बहुत ही ऐसे कान को चुभने वाली आवाज हो, ऐसे आवाज को जो है स्ट्राइडेंट बोलते हैं। ऐसे आवाज को जो है हम स्ट्राइडेंट बोलते हैं, जो कान को चुभने वाली होती है। पहला है श्रिल, एकदम मतलब ऐसा लग रहा है पतली सी अजीब सी आवाज की कान को चुभती है, ऐसे लोगों की आवाज है ना, जो उनको जो है जो बहुत ऐसी ऊंची आवाज होती है और ऐसे उनको जो उस उस कंडे की उस उस तरह की आवाज को जो है हम स्ट्राइडेंट बोलते हैं। अगला है रॉकस। रॉकस का मतलब है फटी हुई आवाज। ऑलराइट, और थर्ड है ब्लेटेंट। ब्लेटेंट का मतलब है खराब, एकदम फटी हुई फैली हुई आवाज, ऐसा कुछ भी नहीं है जो जबरदस्त हो। यहाँ पे जबरदस्त जो है नेगेटिव तरीके से यूज किया गया है। अगला हमारा स्ट्राइडेंट का एंटोनिम, पहला एंटोनिम है सॉफ्ट, है ना, कोमल। और अगला है मेलिफ्लुअस। मेलिफ्लुअस का मतलब है ऐसा लगता है शहद जो है, शहद उसमें जो है आवाज में लिपटी हुई है, ऐसी आवाज। जैसे आ, आ, लता मंगेशकर सिंग्स मेलिफ्लुअस, है ना, लता मंगेशकर जी की आवाज जो है इतनी ऐसे लगती है शहद में लिपटी हुई, इतनी सुंदर आवाज है, ऐसे को बोलते हैं। ऑलराइट, अगला कॉन्फ्लुएंस। कॉन्फ्लुएंस का मतलब है ऐसी जगह जहां से जो है, जहां पे जो है चीजें आके मिलती हो, स्पेशली नदियों के लिए बोलते हैं, ऐसी ऐसा पॉइंट जहां पे दो नदियां आके मिलती हो, ऐसा पॉइंट जहां पे दो नदियां आके मिलती हो, उसको जो है हम कॉन्फ्लुएंस बोलते हैं, उसको जो है हम कॉन्फ्लुएंस बोलते हैं। ये वाले एरिया को जो है हम कॉन्फ्लुएंस बोलते हैं, ठीक है। पहला सिनोनिम है जंक्शन। पहला सिनोनिम है जंक्शन। ये जो एरिया है हमारा, ये जो एरिया है हमारा, इसको बोलते हैं हम जंक्शन। अगला है कन्वर्जेंस। कन्वर्जेंस का मतलब है जहां पे आके दो चीजें मिले। ऑलराइट, थर्ड है हमारा कॉन्फ्लक्स। कॉन्फ्लक्स भी इसी को बोलते हैं, ठीक है। एंटोनिम्स देखते हैं। पहला एंटोनिम कॉन्ट्रास्ट। पहला एंटोनिम क्या है हमारा? कॉन्ट्रास्ट। कॉन्ट्रास्ट का मतलब है एकदम अंतर होना दो चीजों में, ठीक है। कॉन्ट्रास्ट का मतलब है अंतर होना। और अगला है हमारा डाइवर्जेंस। डाइवर्जेंस मतलब ऐसी जगह जहां पे आके दो चीजें अलग हो जाए, डिवाइड हो जाए, ऐसा पॉइंट जहां पे दो चीजें आके डिवाइड हो जाए, उसको जो है हम आ, आपका डाइवर्जेंस बोलते हैं। ये वाला पॉइंट ना, इसको हम जो है डाइवर्जेंस बोलते हैं, ठीक है।
ऑल राइट, ये थे हमारे आज के वर्ड्स। आई होप आपने कॉपीज में लिख लिया हो, कॉपीज में लिख लो। उसके साथ साथ अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आपके कमेंट्स में जो है पिन्ड है, आप उस आप वहाँ पे क्लिक करके Class24 के एप्लीकेशन डाउनलोड करके वहाँ से ये जो है आप डाउनलोड कर सकते हो। ऑल राइट, ये पूरा पूरा आपको एज इट इज मिल जाएगा इसका पीडीएफ। एंड रिवाइज करना, रटना मत गलती से भी, सिर्फ और सिर्फ रिवाइज करना, उससे आपका काम हो जाएगा आराम से, ठीक है। ये बात तय है कि अगर आप मेरी तरह, मैं जिस तरीके से आपको बता रही हूँ उस तरीके से आप रिवाइज करते रहोगे तो जो है आपको रटने की जो है जरूरत नहीं पड़ेगी। Alright, thank you so much.